So welcome back students, chapter number 4, operations on fractions. Okay, so before starting with practice set 9, हमें दो टाइप्स के फ्रैक्शन समझने पड़ेंगे पहले। ये मैंने खुद का एग्जांपल दिया है, ऐसा कोई नंबर है नहीं, मैंने खुद का बनाया, ठीक है। पहला है इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, इसको बोलते हैं न्यूमरेटर, इसको बोलते हैं डिनोमिनेटर। ओके, सो जब ऐसा कुछ आपको दिखाई देगा न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर, उसको बोलते हैं इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। मिक्स फ्रैक्शन क्या होता है, आप देख सकते हो तीन नंबर है, फोर वन सिक्स, तीन नंबर है ना यहाँ पे, वन टू थ्री, तीन नंबर है ना। जब तीन ऐसा मिक्स नंबर है, थोड़ा खिचड़ी जैसा है, इसलिए उसको क्या कहते हैं, मिक्स्ड फ्रैक्शन। समझ में आ गया दोनों फ्रैक्शन के बारे में। अब हम करेंगे Practice set number 9 जो आपके टेक्स्ट बुक में दिया है। ओके, ये वाला पहला है convert the following into improper fractions. ये कौन सा फ्रैक्शन है बताओ, वन टू थ्री, ये मिक्स फ्रैक्शन है, है ना, खिचड़ी वाला। इसलिए आपको उसको क्या करना है, इसको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन जैसा बनाना है। ओके, मिक्स फ्रैक्शन जैसा दिया है आपको उसको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन जैसा बनाना है। कैसे करेंगे, बहुत ईजी है, ध्यान से देखना। जो नीचे के जो दो नंबर रहते हैं ना, देखो सेवन टू फाइव, नीचे के जो दो नंबर है उसको मल्टीप्लाई करने का, सेवन मल्टीप्लाई बाय फाइव, ठीक है, और जो ऊपर नंबर है उसको प्लस करने का, प्लस टू। आई रिपीट, नीचे के जो दो नंबर है उनको मल्टीप्लाई करो, मतलब सेवन मल्टीप्लाई बाय फाइव, और जो ऊपर नंबर है उसको प्लस करने का, ठीक है, अपॉन नीचे क्या नंबर है, तीनों में नीचे कौन सा नंबर है, फाइव, तो यहां भी क्या आएगा, फाइव, ठीक है। इसको सॉल्व करने का, सेवन फाइव जार थर्टी फाइव प्लस टू, ओके, अपॉन फाइव, फाइव क्यू यहां तक फाइव, यहां भी फाइव आएगा। थर्टी फाइव प्लस टू कितना होता है, थर्टी सेवन अपॉन फाइव। समझ में आ गया, देख रहे हो, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर, आपका इम्प्रॉपर फ्रैक्शन आ गया। समझ में आ गया, पहले दो नंबर को मल्टीप्लाई करने का, फिर ऊपर वाले नंबर को प्लस करने का, डिवाइड बाय जो नीचे नंबर रहेगा वो, ओके, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव प्लस टू, फाइव नीचे रहेगा, थर्टी फाइव प्लस टू थर्टी सेवन। वैसे ही इसको भी करना है, क्या करेंगे, दो नंबर को मल्टीप्लाई करना है, मतलब फाइव इंटू सिक्स, और क्या करेंगे, ऊपर वाले नंबर को प्लस वन, तो five multiply by six plus one upon नीचे कौन सा नंबर आएगा, जो नीचे है वो सिक्स। ओके, सॉल्व करो, फाइव सिक्स आर थर्टी, बाजू में क्या है, प्लस वन, थर्टी प्लस वन कितना होता है? थर्टी वन अपॉन सिक्स बन गया आपका इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। आपको ये बोला था ना ढूँढने को, मिल गया आपका आंसर। ओके, ये भी वैसे ही करना है। फोर थ्री फोर, ये मिक्स फ्रैक्शन है, खिचड़ी वाला, आपको इसको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन बनाना है, सेम वैसे ही बनाने का। नीचे वाले नंबर को मल्टीप्लाई करो और ऊपर वाले को प्लस, तो फोर फोर जार मल्टीप्लाई किया, ऊपर वाले नंबर को क्या करते हैं प्लस, ठीक है, नीचे क्या नंबर आएगा, नीचे वाला number four four, four four jar sixteen plus three upon four, है ना, फोर फोर जार सिक्सटीन है, प्लस थ्री वैसे का वैसे लिख दिया, नीचे फोर था वैसे का वैसे लिख दिया। सिक्सटीन प्लस थ्री कितना होता है nineteen upon four, sixteen plus three nineteen, और जो नीचे था वो नंबर आ गया। ये आपका आंसर है। समझ में आ गया? इसको सबको पॉज करके कॉपी कर लेना, ठीक है, ये सब पॉज करके कॉपी कर लो। अच्छा, आप टेक्स्ट बुक में देखो, मैंने फर्स्ट वन किया, सेकेंड वन किया, थर्ड वन किया। अब ये और ये फोर्थ और फिफ्थ, ये आपको ही करना है, सेम जैसा मैंने किया वैसे ही करना है। दो नंबर को प्लस करो, सॉरी सॉरी सॉरी, दो नंबर को मल्टीप्लाई करो टू और नाइन को, और ऊपर वाले को प्लस। यहाँ भी दो नंबर को मल्टीप्लाई करो और ऊपर वाले नंबर को क्या करने का प्लस। और जैसे मैंने इसमें सॉल्व किया है वैसे ही आपको इसमें भी दोनों को सॉल्व करना है, ठीक है। अब हम करेंगे question number two, convert into mix number. अब आपको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन दिया है, इसको हमें मिक्स नंबर में बदलना है। पहले वाले क्वेश्चन का अपोजिट, उल्टा करना है। समझ में आ रहा है? अभी हम सेकंड क्वेश्चन करते हैं। पहला क्वेश्चन है थर्टी डिवाइड बाय सेवन। आपको डिवीजन तो आता ही है, ठीक है, थर्टी डिवाइड बाय सेवन तो मैंने साइड में पहले ही कर लिया था, साइड में आप लोगों को करने का thirty divide by seven, seven how many is thirty नहीं आएगा, सेवन का टेबल बोलो तो थर्टी नहीं आता, सेवन फोर जार ट्वेंटी एट, माइनस करेंगे तो आपको टू आएगा, ठीक है। अब देखो ये समझ में आ गया, आपको डिवाइड करना है। जो थर्टी डिवाइड बाय सेवन था, मैंने थर्टी डिवाइड बाय सेवन किया और ये मैंने सॉल्व किया, जो हम लोग फोर्थ स्टैंडर्ड से सीखते आ रहे डिवीजन। अब क्या करने का, जो पर क्वेश्चन दिया है वो वैसे का वैसे ही लिखने का, ठीक है। अब इसका आंसर क्या आएगा, मुझे मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है ना, मतलब एक दो तीन नंबर यहाँ पे आएँगे। कैसे करने का, यहाँ पे नीचे नंबर क्या है सेवन, तो यहाँ पे भी क्या आएगा सेवन, एक नंबर हो गया। अब इसमें देखो यहाँ पे नीचे नंबर क्या है रिमाइंडर, इसको रिमाइंडर बोलते हैं डिवीजन में, टू, जो नीचे नंबर है वो यहाँ पे ऊपर आएगा, ओके। और जो कोशेंट है ऊपर, इसको कोशेंट बोलते हैं फोर, वो आएगा यहाँ पे। समझ में आ गया? मैं एक बार फिर से समझा रहा हूं। सेवन जो नीचे था वो नीचे ही आएगा, जो रिमाइंडर था वो ऊपर आएगा एंड जो क्वोशंट था फोर वो बाहर आएगा। ठीक है, लो आपका मिक्स फ्रैक्शन बन गया। आपको बोला था क्वेश्चन में कन्वर्ट इनटू मिक्स्ड नंबर्स, आपका मिक्स नंबर या मिक्स फ्रैक्शन बन गया, खिचड़ी वाला वन टू थ्री नंबर वाला। ओके, वैसे ही मैंने सेकेंड वन भी किया है, सेवन डिवाइड बाय फोर। तो सेवन डिवाइड बाय फोर करने का, फोर का टेबल बोलो, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, आगे निकल गया इसलिए फोर वन ज़ा फोर, माइनस करेंगे सेवन माइनस फोर थ्री। ओके, अब क्वेश्चन लिख लिया मैंने यहाँ पे, सेवन अपॉन फोर यहाँ पे था तो सेवन अपॉन फोर यहाँ पे लिख लिया। यहाँ भी तीन नंबर आएँगे, वन टू थ्री। कैसे करने का, जो फोर नीचे है वो नीचे ही रहेगा, इसमें रिमाइंडर कौन है थ्री, जो नीचे नंबर है रिमाइंडर थ्री वो ऊपर जाएगा। बचा क्या क्वोशंट, जो क्वोशंट है वन वो यहाँ पे आएगा। ठीक है, नीचे का नंबर नीचे, रिमाइंडर का नंबर ऊपर और क्वोशंट का नंबर साइड में, आपका आंसर आ गया। ओके, मैंने इसको सब पॉज करके कॉपी कर लेना। वैसे ही मैंने वन और टू कर दिया, अब आपको थ्री फोर फाइव सिक्स ये चारों खुद से करने हैं, सेम जैसा मैंने किया वैसे ही करना है। ठीक है, और ये तो बहुत ईजी है, मैं इसी में समझा देता हूँ तुमको। Write the following examples using fraction. आपको एक क्वेश्चन दिया है बड़ा सा, इसको बस फ्रैक्शन में लिखना है, ऊपर कैसे लिखा है वैसे इसको लिखना है, बस इसी में आंसर लिख देता हूं। If nine K G rice is shared among five people, मतलब नाइन किलो राइस है वो आपको पांच पीपल में बांटना है। How many kilograms of rice does each person get? Each person मतलब एक आदमी को कितना मिलेगा, तो कैसे करने का, नाइन के जी डिवाइड बाय फाइव, ये आंसर है आपका नाइन के जी डिवाइड बाय फाइव। जब आप डिवाइड करोगे तो आपको आंसर मिल जाएगा कि एक आदमी को कितना मिलेगा, लेकिन आपको इसमें डिवाइड नहीं करना है, आपको सिर्फ बोला है write the following example using fraction, ये आपका फ्रैक्शन है, यहाँ पे आंसर खत्म। मतलब नाइन किलो को पांच लोग में बांटना है, बन गया आपका आंसर। वैसे ये भी सेम वैसे ही है। To make five shirts of same size, आपको पांच शर्ट बनाने हैं। Eleven metres of cloth is needed, पांच शर्ट बनाने के लिए आपको ग्यारह मीटर का कपड़ा चाहिए। How much cloth does sorry is needed for one shirt, पांच शर्ट बनाने के लिए अगर ग्यारह मीटर का कपड़ा चाहिए तो एक शर्ट बनाने में कितना कपड़ा लगेगा? Same eleven metre divide by कितना शर्ट बनाना है, फाइव।
समझ में आ गया? जब इसको डिवाइड करोगे तो आपको मालूम पड़ जाएगा कि एक शर्ट के लिए कितना कपड़ा का मीटर या कितने मीटर का कपड़ा चाहिए। समझ में आ गया? इलेवन मीटर, एम मतलब मीटर, डिवाइड बाय फाइव शर्ट। ठीक है, बस ये आपका आंसर है। इसको भी अच्छे से नोटबुक में लिख लेना अपने। टेक्स्ट बुक में आपको यहाँ पे क्वेश्चन अच्छे से दिख नहीं रहा होगा तो अपने टेक्स्ट बुक में देख के लिख लो। और ये आंसर है, ये भी अपने नोटबुक में लिख लेना। कल हम करेंगे practice set ten. Thank you.